हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PHARMA MCQ में। तो हम ये pharmaceutical chemistry सेकंड के जो है एमसीक्यूज़ की ये मैंने सीरीज़ स्टार्ट कर रखी है। तो हमने ये यहाँ तक कर लिए थे, 125 तक इसके एमसीक्यूज़ डिस्कस कर लिए थे। ओके, तो ये जो प्रीवियस ईयर वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चंस पूछा था उसका आंसर आप लोगों ने बिल्कुल सही दिया। डाययूरेटिक्स जो होते हैं किस लिए यूज़ करते हैं, ये इंक्रीज द यूरिन वॉल्यूम, ठीक है। तो ये बिल्कुल सही था आप लोगों का क्वेश्चन। अभी हम आगे अपने क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। तो ये जो एमसीक्यूज़ होते हैं ये सही फार्मा एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। आप किसी भी फार्मा एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं, जैसे अभी महाराष्ट्र का फार्मासिस्ट का एग्जाम होना है और भी other other state pharmacist exam है, तो ये एमसीक्यूज़ सभी के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। तो अगर आप किसी भी फार्मासिस्ट एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं, चैनल पे नए हैं, चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, बेल आइकन को प्रेस करना ताकि जो आने वाले वीडियोज़ होते हैं उनके नोटिफिकेशंस आप लोगों को मिलते रहें। हम स्टार्ट करते हैं। देखिए क्वेश्चन है, क्वेश्चन है one twenty seven, 127 में है क्लोरोक्रिसोल इज ए, ठीक है। तो क्लोरोक्रिसोल क्या है, ऑप्शंस देखिए, स्वीटनिंग एजेंट, प्रिजर्वेटिव, एमेटिक या एंटीऑक्सीडेंट। तो क्लोरोक्रिसोल जो है ये क्या होता है, ये आपको आंसर करना है। तो ये हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, दिस इज प्रिजर्वेटिव. ओके, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है, आईयूपीएसी नेम बताना है आपको किसका, प्रोप्रानोलोल का। तो प्रोप्रानोलोल क्या है, लोल वाले सारे क्या होते हैं, बीटा ब्लॉकर्स होते हैं ना। तो नॉन सेलेक्टिव बीटा ब्लॉकर में आता है प्रोप्रानोलोल। अब इसका आपको आईयूपीएसी नेम बताना है क्या होगा, ये आपके सामने ऑप्शंस हैं, ठीक है। तो इसका एक बार आपको स्ट्रक्चर थोड़ा सा दिमाग में होना चाहिए प्रोप्रानोलोल का। तो ये है प्रोप्रानोलोल का स्ट्रक्चर है, ठीक है। तो आप एक बार इसको अच्छे से चेक कर लेना बुक में से इसका स्ट्रक्चर। तो इसका हो जाएगा, ये होता है one one methyl ethyl amino three three position पे क्या होता है, वन नेप्थाइलोक्सी, इसमें ये प्रोपेन टू ओल होता है। तो इसका, इसका ऑप्शन थ्री जो है आपका राइट हो जाएगा, ठीक है। तो थोड़ी सी कुछ ड्रग्स हैं जिनके स्ट्रक्चर्स जो हैं आपको पता होना चाहिए। तो इनके जो जैसे प्रोप्रानोलोल है इसका स्ट्रक्चर आप एक बार अच्छे से देख लेना। ओके, नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है एंटीपायरेटिक्स आर यूज्ड। तो एंटीपायरेटिक्स मतलब किस लिए यूज़ करते हैं, ऑप्शन देखिए, to increase the body pain, body pain को इंक्रीज करने के लिए, to increase the body temperature, temperature को इंक्रीज करने के लिए, या फिर to reduce body pain, body pain को रिड्यूस करने के लिए, तो या फिर to reduce the elevated body temperature. तो आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा ना, to reduce the elevated body temperature. जो बॉडी का टेम्परेचर बढ़ा हुआ होता है उसको कम करने के लिए एंटीपायरेटिक्स यूज़ करेंगे ना, तो ऑप्शन इसका डी राइट हो जाएगा। इस टाइप के बेसिक से क्वेश्चंस जो होते हैं ना वो भी आते हैं, ठीक है। तो हमें थोड़ा सा ये भी ध्यान रखना चाहिए।
देखिए इस, इसके जो पार्ट्स हैं, मैंने चार पार्ट्स जो हैं ये इनके pharmaceutical chemistry सेकंड के MCQs के अपलोड कर दिए हैं। अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं देखे तो मैं आपको आई बटन में लिंक दे रही हूँ, आप वो भी जाके चेक कर लेना, देख लेना। ओके, देखिए क्वेश्चन है 130, theophylline is a derivative of. Option देखिए ब्रोमीन, एक्रिडीन, क्विनोलिन या ज़ैंथीन। देखिए थियो ब्रोमीन, सॉरी थियोफाइलिन बोल दिया मैंने ना, थियोब्रोमीन। देखिए थियोब्रोमीन, थियोफाइलिन और कैफीन ये क्या होते हैं, ज़ैंथीन डेरिवेटिव होते हैं। ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। इसके ऊपर ना कई बार जो ये कैफीन का तो कई बार क्वेश्चन रिपीट होता है। कैफीन क्या है, one three seven trimethyl xanthine होता है ये, तो कैफीन वाला कई बार क्वेश्चन आता है। नेक्स्ट है ग्लिसरॉल इज ए. ऑप्शन देखिए एल्डिहाइड, ट्राईहाइड्रिक अल्कोहल, फिनोल या कीटोन। तो ग्लिसरॉल क्या है, ऑप्शंस देख लिए। अब आप इसका आंसर सोचिए क्या होगा, ट्राईहाइड्रिक अल्कोहल होता है ग्लिसरॉल, ऑप्शन बी हमारा राइट हो जाएगा। क्वेश्चन देखिए next, chemical name of vitamin B two. तो विटामिन बी टू का केमिकल नेम क्या है, ऑप्शन देखिए राइबोफ्लेविन, पायरिडोक्सिन, एम्फेटामिन या थायमिन। देखिए विटामिन बी वन को क्या बोलते हैं, थायमिन बोलते हैं, बी टू को राइबोफ्लेविन बोलते हैं, ठीक है। बी थ्री नाइसिन होता है। तो इसमें हमसे पूछा बी टू तो हमारा हो जाएगा राइबोफ्लेविन, ऑप्शन ए हो जाएगा। ये पायरिडोक्सिन है, विटामिन बी सिक्स होता है पायरिडोक्सिन, तो एम्फिटा ये थायमिन तो बता दिया मैंने, ठीक है। तो आपका ऑप्शन ए राइट हो जाएगा, राइबोफ्लेविन। क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है प्राइमाक्विन इज ए. ऑप्शन देख लीजिए, तो प्राइमाक्विन कौन सी कैटेगरी की ड्रग है, तो आपको पहले तो नाम से ही पता होना चाहिए, एंटी मलेरियल ड्रग में आती है ना प्राइमाक्विन। तो देखिए two amino quinoline, four amino quinoline, six amino quinoline या eight amino quinoline. Simple classification से क्वेश्चन है एंटी मलेरियल ड्रग का। जब आप क्लासिफिकेशन पढ़ते हैं तभी हमारा ये आता है कि प्राइमाक्विन जो है क्या होता है, एट अमीनो क्विनोलिन आता है। देखिए क्लासिफिकेशन का जो है वीडियो अपलोड किया हुआ है, सारा का सारा क्लासिफिकेशन जो है आपको एक ही वीडियो में मिल जाता है। तो आई बटन में लिंक है, आप जाके चेक करना, ठीक है। क्लासिफिकेशन का वीडियो बहुत ज़्यादा यूजफुल है वो। तो इसमें आंसर क्या हो जाएगा, eight amino quinoline, option four right करना है इसका। क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है डेप्सोन बिलोंग्स टू। ऑप्शंस देखिए एंटीबायोटिक, एल्डिहाइड, सल्फोन या अमीन। तो डेप्सोन क्या होता है, डाई अमीनो डाई फिनाइल सल्फोन होता है, ठीक है। ऑप्शन बी राइट कर देंगे और सल्फोन है ये, ये ऊपर नीचे ऑप्शन हो रहा है, ठीक है। तो आप ध्यान रखना सल्फोन आपने आंसर करना है। और ये किस में यूज़ करते हैं डेप्सोन, तो इसको लेप्रोसी में यूज़ करते हैं ना डेप्सोन को। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है pethidine is a derivative of. Options देखिए क्विनिन, ज़ैंथीन, पिपरिडीन या एक्रिडीन। तो पैथिडीन किसका डेरिवेटिव है ये आपको बताना है। देखिए ये होता है पिपरिडीन डेरिवेटिव होता है, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। तो पैथिडीन का स्ट्रक्चर मैंने लिया हुआ है, हाँ देखिए पैथिडीन का ये स्ट्रक्चर है पैथिडीन का, ओके।
इसमें देखिए फर्स्ट पोजीशन पे ये मिथाइल ग्रुप होता है और पैरा पोजीशन जो कि फोर्थ पोजीशन है उस पर एक फिनाइल ग्रुप प्रेजेंट है और एक ये C double C O C two H five. तो इसमें आपसे कई बार ऐसे भी पूछ सकते हैं कि जो मिथाइल ग्रुप है वो कहाँ पर है या फिनाइल कहाँ पर है, तो थोड़ा सा आपको हल्का सा मतलब ये तो होना ही चाहिए कि इसके अंदर पिपरिडीन रिंग प्रेजेंट है, ठीक है। जो ये वाली रिंग होती है ना, सिक्स मेंबर्ड रिंग होती है और एक नाइट्रोजन है, तो ये है हमारी पिपरिडीन रिंग है जो किसके अंदर प्रेजेंट है, पैथिडीन के अंदर। ऑप्शन सी आपने राइट कर दिया इसका। क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है, nifedipine is a derivative of. Option देखिए क्विनोलिन, अराइल पिपरिडीन, आइसोक्विनोलिन या पायरिडीन। तो निफेडिपिन जो होता है वन फोर डाईहाइड्रोपायरिडीन आप पढ़ते हैं ना, जब आप कैल्शियम चैनल ब्लॉकर्स पढ़ते हैं उसमें आता है एक वन फोर डाईहाइड्रोपायरिडीन आता है, जिसमें आप डिपिन वाली ड्रग पढ़ते हैं, निफेडिपिन जिसमें आता है। तो इसमें आपका आंसर क्या हो जाएगा, पायरिडीन दिया हुआ है हमें, तो ऑप्शन फोर हमारा राइट हो जाएगा, पायरिडीन। एक बार निफेडिपिन का स्ट्रक्चर आप लोग देख लीजिए, this is the structure of nifedipine. Okay, देखिए निफेडिपिन का स्ट्रक्चर है, ये जो रिंग होता है इसको बोलते हैं वन फोर डाईहाइड्रोपायरिडीन रिंग है, ये जो निफेडिपिन में प्रेजेंट है, ठीक है। तो ये स्ट्रक्चर है, थोड़ा सा ध्यान देख लेना इसको। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है, mepacrine H C L is used for the treatment of. मैपा mepacrine जो होता है इसमें एक तो कौन सा रिंग प्रेजेंट होता है, ये आ, मैंने आपको बताया भी होगा, आप मुझे कमेंट करके बताना, ठीक है, कमेंट में बताना कि मैपाक्रीन जो है जिसको क्विनाक्रीन भी बोलते हैं, तो इसमें कौन सा रिंग प्रेजेंट होता है। जो रिंग इसके अंदर प्रेजेंट है वो टैक्रीन जो होता है उसके अंदर भी प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो बताना कौन सा रिंग है इसके अंदर, और जो ये किसकी ट्रीटमेंट में यूज़ करेंगे ये मैं आपको बता देती हूँ। ऑप्शन है डिसेंट्री कफ, जिराडियासिस या फीवर। तो इसको जिराडियासिस ऑप्शन सी जो है इसके लिए यूज़ करेंगे। ओके, क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है, methyl dopa is a. Option देखिए anti arrhythmic drug, cardiac glycoside, hypoglycaemic agent या एंटी हाइपरटेंसिव। तो मिथाइल डोपा क्या है, देखिए ये एंटी हाइपरटेंसिव होता है, ऑप्शन डी हमारा राइट हो जाएगा। जो एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग्स में हम पढ़ते हैं सेंट्रल सिम्पैथोलिटिक्स पढ़ते हैं, उसमें आता है क्लोनिडिन, क्लोनिडिन आता है और मिथाइल डोपा आता है ना, तो ये एंटी हाइपरटेंसिव आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है, beta blocker used as miotic in glaucoma is. Option है प्रोप्रानोलोल, सोटेलोल, एटिनोलोल या टीमोलोल। तो कौन सा बीटा ब्लॉकर है जिसको एज अ मियोटिक ग्लूकोमा में यूज करेंगे, that is timolol. Option D जो है हमारा टीमोलोल बिल्कुल इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन है वन फोर्टी। क्वेश्चन क्या है देखिए, Aminophylline is a, options देखिए, general anaesthetic, diuretic, autonomic blocking agent या कार्डियोवास्कुलर एजेंट। तो एमिनोफाइलिन जो होता है, ये ऑप्शंस देख लिया आपने, तो क्या होगा ऑप्शंस के अकॉर्डिंग हमारा ऑप्शन बी हो जाएगा, डायूरेटिक हो जाएगा। ओके, क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है, diagnostic agent propyliodone is used for. Option है यूरोग्राफी, ब्रोंकोग्राफी, आर्टीरियोग्राफी या माइलो माइलोग्राफी। ये क्वेश्चन भी बहुत बार रिपीट हुआ है फार्मासिस्ट एग्जाम में, काफ़ी रिपीटेशन है इस क्वेश्चन का। तो प्रोपाइल आयोडोन को यूज़ करेंगे ब्रोंकोग्राफी के लिए, ऑप्शन बी हमारा राइट हो जाएगा। क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है, acetylcholine is a, option देखिए cholinergic blocker, adrenergic blocker, an adrenergic agent या कोलिनर्जिक एजेंट। तो एसिटाइल कोलिन क्या होता है, जो कोलिनर्जिक एगोनिस्ट आप लोग पढ़ते हैं उसमें आते हैं कोलाइनेस्टर्स आते हैं, उसमें हमारा एसिटाइल कोलिन आता है, कार्बाकोल, मिथेनकोल, मिथेनकोल आता है, है ना। और जो एक अल्कलॉइड में जैसे पिलोकार्पिन, अरिकोलिन ये सब आ जाते हैं। तो ये कोलिनोमिमेटिक अल्कलो कोलिन मतलब क्या है, ये कोलिनर्जिक एजेंट होता है, ठीक है। और कोलिनोमिमेटिक अल्कलॉइड में तो पिलोकार्पिन आ जाएगा। तो ये एस्टाइल कोलिन तो कोलाइनेस्टर होता है, तो हमसे बिल्कुल सिंपल बेसिक पूछा है, तो ये कोलिनर्जिक एजेंट होता है, ठीक है, ब्लॉकर नहीं होता ना एड्रीनर्जिक ब्लॉकर होता। तो आपने ऑप्शन डी राइट करना है इसका, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है 143, मिथाइल पैराबेन इज ए. देखिए मिथाइल पैराबेन होता है, प्रोपाइल पैराबेन होता है, तो ये क्या होते हैं ऑप्शन देखिए, preservative, sweetening agent, flavouring agent या कलरिंग एजेंट। तो ये होते हैं प्रिजर्वेटिव होते हैं, ऑप्शन ए हमारा राइट हो जाएगा। क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है 144, cetrimide is an example for. Option देखिए cationic surface active agent, diphenol या नन ऑफ दीज। तो सेट्रीमाइड जो है किसका एग्जाम्पल है, देखिए सी से सेट्रीमाइड होता है, सी से ही कटायनिक आपने याद रखना है। तो सेट्रीमाइड जो है वो कटायनिक सरफेस एक्टिव एजेंट होता है, ऑप्शन ए राइट है। ये क्वेश्चन भी बहुत बार रिपीट होता है सेट्रीमाइड वाला। नेक्स्ट है a drug which produce sleep is called as. Option देखिए एक्सपेक्टोरेंट नहीं, एक्सपेक्टोरेंट तो नहीं होते। स्टिमुलेंट, अगर स्टिमुलेंट ही है तो वो स्लीप प्रोड्यूस कैसे करेंगे, सिडेटिव या स्ट्रिंजेंट। तो ऑप्शन सी हो जाएगा हमारा, सिडेटिव होते हैं ना जो स्लीप प्रोड्यूस करते हैं। नेक्स्ट है question, griseofulvin is used as a. Option देखिए बैक्टीरियोस्टैटिक, एंटीफंगल एंटीबायोटिक, एंटीसेप्टिक या डिसइंफेक्टेंट। तो ग्रीसियोफल्विन जो है ये क्या है, एंटीफंगल एंटीबायोटिक होता है, ऑप्शन बी हमारा राइट हो जाएगा। अब ऐसे पूछ लेंगे अगर क्वेश्चन इन्होंने घुमा फिरा के पूछना हो तो ऑप्शन दे देंगे which one is anti fungal antibiotic, तो जैसे ग्रीसियोफल्विन उसमें दे देंगे ऑप्शन में। नेक्स्ट है कार्बिमाजोल इज ए. ऑप्शन देखिए diagnostic agent, coagulant, surface active agent या एंटी थायराइड। तो कार्बिमाजोल होता है, मैथिमाजोल भी होता है, प्रोपाइल थायोयूरेसिल होता है, ये सब एंटी थायराइड होते हैं। ऑप्शन डी राइट हो जाएगा हमारा, क्या है ये एंटी थायराइड है।
तो एक कार्बिमाजोल का एक बार स्ट्रक्चर मैंने इसमें ले लिया, थोड़ा सा अगर एक बार स्ट्रक्चर हमें पता हो ना, अगर मान लीजिए कुछ भी पूछ पूछा है उसके बारे में तो हमारा ऑप्शंस के अकॉर्डिंग हम आंसर ठीक कर सकते हैं। तो एक कार्बिमाजोल का स्ट्रक्चर है, ठीक है, तो ये और ये मैथिमाजोल का स्ट्रक्चर है। ओके, थोड़ा सा ध्यान से देख लेना। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है साइकोएक्टिव ड्रग इज, ऑप्शन देखिए कोर्टिसोन, ऑक्सीफिन, ऑक्सीफन ब्यूटाजोन, क्लोरप्रोमाजीन या sodium lauryl sulphate S L S, जो क्या होता है अनायनिक सरफेस, अनायनिक सर्फेक्टेंट होता है ना एस एल एस, एस की एच एल बी वैल्यू कितनी होती है, फोर्टी होती है ना। तो देखिए हमसे पूछा साइकोएक्टिव ड्रग, तो this is chlorpromazine, option C हो जाएगा क्लोरप्रोमाजीन, इसका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है नोवोबायोसिन इज ए, ऑप्शन देखिए hormone, anti malarial, C N S stimulant या antibiotic, this is antibiotic, option D right हो जाएगा। क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है आइब्यूप्रोफन इज ए, तो ये anti inflammatory agent, antiseptic, laxative या सेडेटिव। तो आइब्यूप्रोफन क्या है, ये एंटी इन्फ्लामेटरी एजेंट है, जो आप एनसेड्स पढ़ते हैं ना उसमें आता है ये ibuprofen, non steroidal anti inflammatory drugs में आता है आइब्यूप्रोफन, तो ऑप्शन ए हमारा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है insulin is used as, option देखिए एंटी ट्यूबरकुलोसिस मतलब कि anti tubercular, anti diabetic, anti malaria या एंटी हिपैटिक। तो इंसुलिन क्या होता है, ये एंटी डायबिटिक, आपका ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। ओके, क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है स्टिलबेस्टिरोल इज ए, ऑप्शन देखिए ये ग्लाइकोसाइड, एल्कलॉइड, नो, ये बोन नहीं नॉन है, नॉन स्टीरोइडल एस्ट्रोजन या एस्टर। तो स्टिलबेस्टिरोल क्या होता है, ये non steroid, non steroidal estrogen होता है, ठीक है, ध्यान रखना है ये क्या है, नॉन स्टीरोइडल एस्ट्रोजन है स्टिलबेस्टिरोल, ऑप्शन सी राइट करना है। क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है two polypeptide chain in insulin is linked by, option देखिए hydrogen bond, disulphide linkage, covalent bond या नन, इनमें से कोई नहीं। तो दो, दो पॉलीपेप्टाइड चेन्स जो होती है इंसुलिन में, ए चेन होती है, बी चेन होती है, तो ये जो होती है इनमें आप, आप मुझे बताना कितने अमीनो एसिड होते हैं, ए चेन में कितने होते हैं, बी चेन में कितने होते हैं अमीनो एसिड, ये आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। और ये दोनों चेन्स जो होती है, ये लिंकेज जो होती है जिसे जुड़ी होती है, that is disulphide linkage, option B हमारा राइट हो जाएगा। क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है benzalkonium chloride is a, option देखिए surface active agent, coagulating agent, hypoglycaemic agent या सेडेटिव। तो बेंजलकोनियम क्लोराइड जो होता है सरफेस एक्टिव एजेंट होता है, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। और ये कौन सा होता है, कटाइनिक ही होता है, कटाइनिक जैसे हमने सेट्रीमाइड पढ़ा था ना, वैसे ही बेंजलकोनियम क्लोराइड भी कटाइनिक होता है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है एन्यूरिन इज, ऑप्शन देखिए विटामिन बी ट्वेल्व जिसको साइनोकोबालामिन बोलते हैं, एंटीबायोटिक विटामिन बी वन या विटामिन बी सिक्स। तो एन्यूरिन क्या होता है, vitamin B one, option C right हो जाएगा। विटामिन बी वन को थायमिन भी बोलते हैं और एन्यूरिन भी बोलते हैं, ध्यान रखना है। और बी सिक्स होता है पायरिडोक्सिन जो होता है। क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है फ्यूरोसिमाइड इज ए, ऑप्शन देखिए कार्मिनेटिव है, डायूरेटिक है, कार्डिक ग्लाइकोसाइड या परगेटिव, तो कौन सा ऑप्शन हमारा राइट होगा? फ्यूरोसिमाइड जो है हाई सीलिंग डायूरेटिक में आता है, जिनको लूप डायूरेटिक्स भी आप लोग बोलते हैं, तो ऑप्शन बी बिल्कुल सिंपल सा पूछा हुआ हमसे, डायूरेटिक है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है heterocyclic ring system present in isoniazid. तो आइसोनियाजिड जो होता है इसके अंदर कौन सा रिंग प्रेजेंट होता है? ऑप्शन देखिए पायरिडीन, पिरिमिडिन, पायरोलिडिन या पायरिडीन। तो दो सेम सेम से ऑप्शंस आ गए हैं ना ये। तो इसके अंदर जो आइसोनियाजिड का स्ट्रक्चर देखिए आप लोग, ये आपको आइसोनियाजिड का स्ट्रक्चर इसमें आया है। देखिए स्ट्रक्चर जो है ये आइसोनियाजिड I N H, isoniazid को I N H, isonicotinic acid hydrazide भी बोलते हैं। ये जो एन एच, ये जो होता है ना ग्रुप, ये हाइड्राजाइड ग्रुप होता है, देखिए ये वाला, ठीक है, इसलिए इसको बोलते हैं आइसोनिकोटिनिक एसिड हाइड्राजाइड बोलते हैं, ठीक है। ये तो इसमें ये कौन सा रिंग है ये आपको बताना है, तो ये हो जाएगा हमारा पायरिडीन रिंग हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें दोनों ऑप्शन एक ही हो गए, पायरिडीन रिंग इसके अंदर आएगा। ओके, नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है केमिकली फ्यूरोसिमाइड इज, तो फ्यूरोसिमाइड का भी आपसे आईयूपीएसी नेम पूछा है इसमें, तो इसके ऑप्शंस देखिए क्या है, four chloro and pyridyl, five sulfamoyl anthranilic acid. देखिए एंथ्रानिलिक एसिड तो चारों ही ऑप्शंस में दिया हुआ है, तो आपको अगर फ्यूरोसिमाइड का थोड़ा सा स्ट्रक्चर ध्यान है कि इसमें क्लोरो ग्रुप है या फ्लोरो ग्रुप है, अगर थोड़ा सा ये भी ध्यान है, और इसमें फ्यूरान रिंग प्रेजेंट है या फिर अलग है, जैसे पायरिडीन दिया हुआ है, अगर ये भी पता है आपको। देखिए फ्यूरोसिमाइड के अंदर फ्यूरान रिंग है, नाम से ही पता लग रहा है आपको कि फ्यूरोसिमाइड में फ्यूरान रिंग है, तो हमें नाम से ही पता लग जाएगा, है ना। ये तो देखिए इसमें जो है आपके और एक इसके अंदर क्लोरीन ग्रुप होता है, फ्लोरीन नहीं होता, तो आप दो ऑप्शन काट देंगे, थ्री और फोर, क्योंकि इसमें फोर फ्लोरो दिया हुआ है, फोर फ्लोरो नहीं फोर क्लोरो होता है, और इसमें पायरिडाइल नहीं होता, फरफ्यूराइल होता है, ऑप्शन टू राइट हो जाएगा, four chloro and furfuryl five sulfamoyl anthranilic acid. देखिए आपको स्ट्रक्चर है ना बिल्कुल याद करने की जरूरत नहीं होती, थोड़ा बहुत भी मतलब स्ट्रक्चर थोड़ा बहुत भी याद होता है ना, हमारा ऑप्शंस के अकॉर्डिंग आंसर निकल आता है। तो अभी एक बार मैं आपको स्ट्रक्चर भी दिखा देती हूँ, ऑप्शन तो बी हमने राइट कर लिया, अभी आप इसका स्ट्रक्चर देख लीजिए एक बार फ्यूरोसिमाइड का, ठीक है। ये फ्यूरान रिंग प्रेजेंट है इसके अंदर और इसमें क्लोरीन का सब्सटीट्यूशन होता है, यहाँ पर क्लोरीन है नॉट फ्लोरीन, ओके। तो आप इसको देख लेना, तो one two three four five, five पे सल्फामोइल ग्रुप प्रेजेंट है, ओके। तो ये हो जाएगा हमारा फ्यूरोसिमाइड। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है वन फिफ्टी नाइन, इसमें क्वेश्चन में क्या है देखिए, chloroquine and anti malarial drug belongs to class of, ठीक है। तो क्लोरोक्विन जो है कौन सी क्लास की ड्रग है आपको ये इसमें बताना है। तो क्लोरो ऑप्शन देखिए nine amino quinoline, eight amino quinoline, quinoline, four amino quinoline या एक्रिडीन। तो ये जो है क्लोरोक्विन, तो इसमें होता है four amino quinoline, option three right हो जाएगा।
क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है caffeine is present in, option देखिए क्वेशिया, सिंकोना, रुबार्ब या टी। तो कैफीन जो होता है टी में प्रेजेंट होता है, ऑप्शन डी राइट करना है आपने, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्लोरफिनाइरामिन इज ए, क्लोरफिनाइरामिन क्या है? ऑप्शन देखिए एंटीबायोटिक, सल्फोनामाइड, एंटीहिस्टामिनिक या एंटी इन्फेक्टिव। क्लोरफिनाइरामिन जो है ये एंटीहिस्टामिनिक होता है, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है dapsone is used in the treatment of, तो डेप्सोन जब भी मैंने आपको बताया था सल्फोन डेरिवेटिव होता है, डायमिनो डाइफिनाइल सल्फोन होता है डेप्सोन, ठीक है। तो ये जो है किसकी ट्रीटमेंट में यूज़ करेंगे? फंगस डिजीज, लेप्रोसी, हेडेक या फीवर, तो ये लेप्रोसी में यूज़ करेंगे, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है केमिकल नेम ऑफ मेट्रोनिडाजोल, तो मैंने आपको मेट्रोनिडाजोल का स्ट्रक्चर दिखाया भी था, है ना, तो उसमें एक तरीके से आपसे आईयूपीएसी नेम पूछा है तो आपको थोड़ा सा आइडिया है कि मिथाइल ग्रुप और नाइट्रो ग्रुप कहाँ पर है, तो आपका ये ऑप्शन मतलब ये आंसर ठीक हो जाएगा, ठीक है। देखिए हमने देखा था कि हम एक ये मिथाइल और नाइट्रो का बस थोड़ा सा आपको ये पोजीशन पता होनी चाहिए कि कौन सी पोजीशन पे था मिथाइल और कौन सी पे था नाइट्रो। देखिए टू पे मिथाइल या फाइव पे nitro, three methyl five nitro, देखिए बाकी तो सेम है, इमिडाजोल वन आइल आइल इथेनॉल सारा सेम है, बस ये पता होना चाहिए कि मिथाइल और नाइट्रो ग्रुप कौन सी पोजीशन पे है, ओके। अब आप इसका स्ट्रक्चर देखिए मेट्रोनिडाजोल का, मैंने आपको स्ट्रक्चर वैसे पहले वीडियो में दिखाया भी था। देखिए इसमें देखिए ये है मिथाइल ग्रुप है, टू पोजीशन पे है और फाइव पोजीशन पे नाइट्रो ग्रुप है, है ना। तो अब मिथाइल है और फिर नाइट्रो है, तो टू पे मिथाइल फाइव पे नाइट्रो, अगर इतना भी ध्यान रहता ना तो बस टू मिथाइल फाइव नाइट्रो, तो कौन से में है जो टू मिथाइल फाइव नाइट्रो दिया हुआ है, ऑप्शन वन में ही दिया हुआ है आपने आपको two two methyl five nitro imidazole one yl ethanol, option one जो है हमारा राइट हो जाएगा। क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है लिग्नोकेन इज ए, ठीक है। लिग्नोकेन को क्या बोलते हैं, लिडोकेन भी बोलते हैं, जाइलोकेन भी आप लोग बोल सकते हैं। तो लोकल एनेस्थेटिक, डायूरेटिक, एंटीपायरेटिक या जनरल एनेस्थेटिक, तो लिग्नोकेन जो है ये लोकल एनेस्थेटिक होता है ना, ऑप्शन ए आपका राइट हो जाएगा। क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है थायोमर्सल इज ए, ऑप्शन देखिए cationic surface active agent, organic mercurial preservative, dye reducing agent. Thiomersal जो है ये प्रिजर्वेटिव है, organic mercurial preservative, option B हमने राइट करना है। नेक्स्ट है sodium saccharin is a, option देखिए सोलवेंट, एंटीऑक्सीडेंट, स्वीटनिंग एजेंट या फ्लेवरिंग एजेंट, तो ये सैकरिन सोडियम जो है स्वीटनिंग एजेंट है, ऑप्शन हमारा हो जाएगा सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है पापावरिन इज ए, ऑप्शन देखिए vasodilator, antihistamine, antithyroid drug या साइको एक्टिव ड्रग। पापावरिन जो होता है ये वैसोडाइलेटर होता है, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है choose the anti fungal antibiotic from the following. Anti fungal antibiotic कौन सा, ऑप्शन देखिए जेंटामाइसिन, इरिथ्रोमाइसिन, एम्पिसिलिन या ग्रीसोफल्विन। तो मैंने अभी आपको बताया था ना ऊपर क्वेश्चन में कि क्वेश्चन को चेंज करना हो तो इस टाइप से चेंज कर सकते हैं।
ऐसे पूछ लेंगे ग्रीसोफल्विन क्या है, अगर उनको चेंज करनी है लैंग्वेज तो ऐसे पूछ लेंगे कि choose the anti fungal antibiotic, तो ये ऑप्शन हो जाएगा आपका डी ग्रीसियोफल्विन हो जाएगा, है ना। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है salbutamol is a drug of choice in the treatment of, option देखिए bronchial asthma, hepatitis, urinary tract infection या पार्किंसोनिज्म। सालब्यूटामोल जो है बीटा टू एगोनिस्ट होता है ना, तो इसको किस में यूज करें, ब्रोंकियल अस्थमा में, ब्रोंकोडाइलेटर होता है ये, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा, ब्रोंकियल अस्थमा में यूज करेंगे इसको सालब्यूटामोल को, वेंटोलिन भी बोलते हैं इसको सालब्यूटामोल को। और जो सालब्यूटामोल है इसके एडवर्स इफेक्ट, साइड इफेक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, मसल ट्रेमर्स होता है, डोज रिलेटेड साइड इफेक्ट इसका कौन सा आता है, मसल ट्रेमर्स आता है, ठीक है। बाकी रेस्टलेसनेस, नर्वसनेस, एंकल एडिमा बाकी और भी हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है diphenhydramine hydrochloride is a, option देखिए एंटीहिस्टामिन, एंटीपायरेटिक, एंटीथायरॉइड ड्रग या एनाल्जेसिक। तो डाइफिनहाइड्रामिन जो है ये एंटीहिस्टामिन है, तो ऑप्शन ए हमारा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है sodium lauryl sulphate S L S जो है क्या होता है, ऑप्शन देखिए surface active agent, glycoside alkaloid, emulsifying agent, this is surface active agent, option A right हो जाएगा। नेक्स्ट है carboxy methyl group in indomethacin is located at, तो इंडोमिथासिन जो है एनसेड्स में आता है, आपको है ना पता है एनसेड्स में आता है ये। और ये जो है इंडोल, इसके अंदर इंडोल रिंग प्रेजेंट होती है, इंडोल डेरिवेटिव्स में आता है इंडोमिथासिन, ये तो आपको पता ही है। तो आपसे पूछा कार्बोक्सी मिथाइल ग्रुप जो है वो कौन सी पोजीशन पे है, इंडोल रिंग तो पता है, लेकिन वो सब पता होने से हमारा आंसर तो निकल के नहीं आ रहा, क्योंकि इंडोल रिंग तो सभी में दिया हुआ है। वन थ्री फाइव या सेवन कौन सी पोजीशन पे है ये पता होने के लिए एक बार स्ट्रक्चर देखिए इसका, इंडोमिथासिन का स्ट्रक्चर देखिए, ये है इंडोमिथासिन का structure, okay, this is the structure of indomethacin, ठीक है। कार्बोक्सी मिथाइल ग्रुप कौन सा है, कार्बोक्सी मिथाइल ग्रुप ये वाला है ना, कार्बोक्सी मिथाइल ग्रुप। अब ये कौन सी पोजीशन पे है, one two three, three number की पोजीशन पे कार्बोक्सी मिथाइल ग्रुप प्रेजेंट है, ठीक है। सिंपल मिथाइल पूछेंगे तो ये टू नंबर पे है और कार्बोक्सी मिथाइल ग्रुप है ये थ्री नंबर पे है। तो आपने इसका बताना है three position of indole ring, option two आपने राइट करना है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है निस्टैटिन इज ए, ऑप्शन देखिए hormone used in oral antibiotic, antimalarial या एंटीफंगल एंटीबायोटिक। निस्टैटिन जो है एंटीफंगल एंटीबायोटिक में आता है, ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए वैनिलीन इज ए, ऑप्शन देखिए सोलवेंट, स्वीटनिंग एजेंट, एंटीऑक्सीडेंट या फ्लेवरिंग एजेंट। तो वैनिलीन जो है फ्लेवरिंग एजेंट है, ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है लिग्नोकेन इज केमिकली, तो लिग्नोकेन क्या होता है, लिडोकेन, जाइलोकेन जो मैंने अभी आपको बताया था, लोकल एनेस्थेटिक जो होता है अमाइड टाइप के लोकल एनेस्थेटिक में आता है ये, है ना। तो इसमें देखिए अमाइड में आता है लिग्नोकेन, तो इसमें बताना है आपको केमिकली क्या होता है। देखिए अब इसके ऑप्शन देख लीजिए एक बार, N two N two dimethyl glycinamide तो सब में ही सेम दिया हुआ है ना, सो चारों ऑप्शंस में। अच्छा डाई मिथाइल है, इधर डाई इथाइल है। अच्छा ठीक है, तो एक बार लिग्नोकेन का स्ट्रक्चर आप लोग देख लीजिए, ठीक है। देखिए ये लिग्नोकेन का स्ट्रक्चर है, देखिए ये रहा लिग्नोकेन का स्ट्रक्चर, ठीक है। तो ये है, तो इसमें जो ये मिथाइल ग्रुप है ना टू सिक्स पे है, जैसे one two three four five six, तो टू सिक्स डाई मिथाइल आएगा। एक तो ये बात याद रखनी है, क्या होगा, टू सिक्स डाई मिथाइल होगा ये, है ना, कि ये जो टू और सिक्स पोजीशन पे ये मिथाइल ही ग्रुप प्रेजेंट है, क्योंकि ऑप्शंस में इथाइल दे देंगे, ये हमें पता होनी चाहिए। एक जो ये है ना डाई इथाइल है कि ये पता होना चाहिए। बस ऑप्शंस में क्या करेंगे, इनको ही घुमाएंगे फिर आएंगे कि यहाँ पर आपको पता होना चाहिए ये डाई इथाइल है और यहाँ पर टू सिक्स पे डाई मिथाइल है। अब इतना पता होगा तो आपका आंसर निकल के आ जाएगा, ठीक है। तो इसका ये मैंने नाम वैसे लिखा हुआ है, देखिए, तो ये टू पोजीशन पर di ethyl amino two six dimethyl acetanilide भी, ये भी इसका नाम होता है। और एक two di ethyl amino aceto aceto two six xylidine, ये भी है इसका नाम, किसका, लिडोकेन या लिग्नोकेन का। तो हमारे ऑप्शंस में कौन सा दिया है हमें, तो आपको दिया है ये देखिए ऑप्शन थ्री राइट हो जाएगा, and two six dimethyl phenyl, ठीक है, two six dimethyl phenyl N two N two di ethyl glycinamide. तो ये ध्यान रखना है आपको, ये ऑप्शन थ्री राइट हो जाएगा। देखिए लिग्नोकेन जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट ड्रग है। देख एक तो ना प्रोकेन जो है ना, प्रोकेन, लिग्नोकेन, लोकल एनेस्थेटिक्स में से ये जो है इनके थोड़ा सा आपको स्ट्रक्चर ना पता होनी चाहिए इनके, लिग्नोकेन है और जो प्रोकेन इस टाइप से है ये, इन पे क्वेश्चन बन सकते हैं। नेक्स्ट देखिए एफेड्रिन इज ऑप्शन, देखिए टैनिन ग्लाइकोसाइड सिरप या अमीन अल्कलॉइड। तो एफेड्रिन क्या है, option D amine alkaloid. Next देखिए सोर्बिटोल है, तो ऑप्शन देखिए acrid taste, sweet taste, bitter and none. तो सोर्बिटोल का आपको पता ही है स्वीट टेस्ट होता है, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है cytarabine is a natural analogue of, तो साइटाराबिन किस में आता है, साइटाराबिन को साइटोसिन अरेबिनोसाइड भी बोलते हैं ना, तो किस में आता है साइटाराबिन, जो आप कैंसर की ड्रग पढ़ते हैं, एंटी नियोप्लास्टिक ड्रग में आप एक कैटेगरी पढ़ते हैं ना एंटी मेटाबोलाइट की, तो उसमें एक तो फोलेट एंटागनिस्ट आता है, इसमें मिथोट्रिक्सेट पढ़ते हैं, एक प्यूरिन एंटागनिस्ट आता है, प्यूरिन एंटागनिस्ट में जैसे हमारे सिक्स मरकैप्टो प्यूरिन आ गया, सिक्स थायोगुआनिन आ गया है ना, एक आता है पिरिमिडीन एंटागनिस्ट आता है जिसमें हमारा साइटाराबिन आता है, जिसको साइटोसिन अरेबिनोसाइड भी बोलते हैं, एक फाइव फ्लोरो यूरेसिल भी आता है। तो ये जो साइटाराबिन जो नेचुरल एनालॉग होता है किसका, ऑप्शन तो आपने देख लिए होंगे अभी तक, तो ये होता है, देखिए ऑप्शन देख लीजिए फोर डाई हाइड्रोक्सी Two deoxycytidine, two dihydrocytidine या टू डीऑक्सीसाइटिडीन, ठीक है, फोर डीऑक्सीसाइटिडीन सॉरी, तो ऑप्शन डी हमारा राइट हो जाएगा, फोर डीऑक्सीसाइटिडीन जो है ये होता है साइटाराबिन, ऑप्शन डी आपने राइट करना है। नेक्स्ट है पेप्सिन इज, ऑप्शन देखिए प्रोटोलिटिक एंजाइम, कार्बोहाइड्रेट, अल्कलॉइड या प्रोटीन। पेप्सिन क्या है? प्रोटोलिटिक एंजाइम है, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है hypoglycaemic agent used in diabetes mellitus is, option है फेनिंडामिन, फैनफॉर्मिन, फैनिरामिन या नन। तो हाइपोग्लाइसेमिक एजेंट है जो डायबिटीज डायबिटीज मलिटस में यूज करते हैं, तो ये है फेनफॉर्मिन, है ना, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा, फेनफॉर्मिन, मेटफॉर्मिन जो आप बाइगोनाइट्स में पढ़ते हैं ना वो है ये। नेक्स्ट है Gardenal and Luminal are brand name for, option देखिए ब्यूटोबार्बिटोन, फिनोबार्बिटोन, साइक्लोबार्बिटोन या ऑल। तो गार्डिनल और ल्यूमिनल जो है फिनोबार्बिटोन के ब्रांड नेम होते हैं, ऑप्शन बी हो जाएगा फिनोबार्बिटोन। नेक्स्ट देखिए फिनॉल इज, ऑप्शंस हैं phenolic acid, acetic acid, benzoic acid, salicylic acid. तो फिनॉल क्या होता है? Carbolic acid, option A right हो जाएगा। क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है पेनिसिलिन वी इज, ऑप्शंस हैं phenoxymethyl penicillin, phenoxy ethyl penicillin, benzyl penicillin या प्रोकेन पेनिसिलिन। पेनिसिलिन वी जो फिनोक्सीमिथाइल पेनिसिलिन होता है, ऑप्शन ए राइट करना है आपने। क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है biperiden is mainly used in, option है glaucoma, CCF, congestive cardiac failure, parkinsonism या रीनल फेलियर। बाईपेरिडन किस में आता है? देखिए जो आप पार्किंसंस की ड्रग पढ़ते हैं उसमें एक आता है सेंट्रल एंटीकोलिनर्जिक्स भी यूज़ करते हैं ना, पार्क एंटी जो पार्किंसंस की ड्रग्स में सेंट्रल एंटीकोलिनर्जिक्स यूज़ करते हैं उसमें बाईपेरिडन आता है, ये ऑप्शन सी कर देंगे आप, पार्किंसोनिज्म, ठीक है। तो देखिए ये मैंने थोड़ा सा इसमें लिखा भी है कौन कौन सी ड्रग्स है। देखिए there several anticholinergics drugs available for people with Parkinson disease, जैसे ट्राईहेक्सीफेनिडाइल होता है, बेंजट्रोपिन होता है और फिनाड्रीन और प्रोसाइक्लिडिन, बाइपेरिडन, ये सब ड्रग्स है जो क्या होती है, जो पार्किंसंस में यूज़ करते हैं, ठीक है। जो ये क्या होती है, एंटीकोलिनर्जिक्स होती है, सेंट्रली एंटीकोलिनर्जिक्स होते हैं ये, ओके। तो थोड़ा सा ध्यान रखना है इनके नाम। नेक्स्ट है पिलोकार्पिन इज, ऑप्शन देखिए स्टीरोइड, टर्पिनो टर्पीन, अल्कलॉइड या ग्लिसराइड। तो पिलोकार्पिन क्या है, मैंने आपको बताया था कोलिनोमिमेटिक अल्कलॉइड में आता है ना ये, तो ऑप्शन सी हो जाएगा, अल्कलॉइड है ये एक। नेक्स्ट है heterocyclic system present it in phenyl butazone. Phenyl butazone में कौन सा रिंग प्रेजेंट है? ऑप्शन देखिए इमिडाजोल, ऑक्साजोल, पायराजोलिडीन या पिप्रिडीन। तो फिनाइल ब्यूटाजोन होता है, इसका एक्टिव मेटाबोलाइट होता है ऑक्सीफन ब्यूटाजोन, है ना, ये भी ध्यान रखना। और इसमें रिंग जो है पायराजोलिडीन है, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। कौन सी है? पायराजोलिडीन रिंग प्रेजेंट है। अभी मैं आपको एक बार स्ट्रक्चर भी दिखा देती हूँ इसका, किसका, फिनाइल ब्यूटाजोन का।
देखिए फिनाइल ब्यूटाजोन का स्ट्रक्चर है, इसमें जो ये रिंग प्रेजेंट है ना, ये रिंग, ये है पायराजोलिडीन और डाइओन भी बोल सकते हैं क्योंकि इसमें ये दो डबल बॉन्ड के साथ ऑक्सीजन है ना, तो पायराजोलिडीन डाइओन भी बोलते हैं इसको। लेकिन अपने ऑप्शन में तो पायराजोलिडीन ही दिया हुआ है, तो पायराजोलिडीन रिंग प्रेजेंट होता है किसके अंदर, फिनाइल ब्यूटाजोन के अंदर है। ऑक्सीफन ब्यूटाजोन का पूछे तो भी आप यही बोलेंगे, है ना, उसके अंदर भी यही है, कौन सा, पायराजोलिडीन रिंग। तो ये एक बार स्ट्रक्चर देख ले इसका, और ये हमारा ऑप्शन हो गया सी राइट हो गया है ना, फिनाइल ब्यूटाजोन का। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है clofazimine is use in the treatment of. Option देखिए लेप्रोसी, था, टाइफॉइड, कैंसर या अमीबियासिस। तो क्लोफाजिमीन को यूज़ करेंगे किसमें, लेप्रोसी में, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा, ठीक है। एक डाई होती है, ठीक है, इसको लेप्रोसी के लिए यूज़ करते हैं। ऐसे भी क्वेश्चन आता है कौन सी डाई है जो लेप्रोसी, जो है, लेप्रोसी में यूज़ करते हैं, दैट इज क्लोफाजिमीन। नेक्स्ट है a vasoconstrictor used for the symptomatic relief of rhinitis and sinusitis is. Option देखिए एफेड्रिन, एड्रेनलिन, नेफाजोलिन या ऑल। तो वैसोकंस्ट्रिक्टर जो है कौन सा है, ये ऑप्शन सी हो जाएगा, इसको symptomatic relief of rhinitis and sinusitis में यूज करेंगे तो ऑप्शन सी हो जाएगा नेफाजोलिन, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है natural alkaloid used as miotic in the treatment of glaucoma. Option देखिए एफेड्रिन, निकोटीन, पिलोकार्पिन या ऑल। तो ये है जो पिलोकार्पिन है ना वो होगा, ऑप्शन सी हो जाएगा, एज अ मियोटिक यूज करते हैं ग्लूकोमा के ट्रीटमेंट में। नेक्स्ट है neostigmine bromide is used orally for the treatment of. Option देखिए पार्किंसोनिज्म, ग्लूकोमा, माइस्थीनिया ग्रेविस या ऑल। तो नियोस्टिग्मिन ब्रोमाइड को ऑप्शन सी हो जाएगा, माइस्थीनिया ग्रेविस के लिए यूज करेंगे। तो नियोस्टिग्मिन ब्रोमाइड कौन सी कैटेगरी की ड्रग है ये आप मुझे कमेंट करके बताना, ठीक है। नेक्स्ट है acetyl salicylic ester of paracetamol. Option देखिए बिनोरिलेट, एलोक्सीप्रिन, कोलिन, सैलिसिलेट या सैलिसिलेट। तो acetyl salicylic ester of paracetamol is benorylate, option A हो जाएगा हमारा बिनोरिलेट। नेक्स्ट है atropine is an ester of an alcohol tropine with an aromatic acid. कौन सा एसिड होगा? ऑप्शन देखिए mandelic acid, tropic acid, barbituric acid या none. This is option B right हो जाएगा, ट्रोपिक एसिड होता है इसके अंदर, ठीक है। नेक्स्ट है पैनक्रिएटिन इज, ऑप्शन देखिए डाइजेस्टिव एंजाइम, एल्कलॉइड, प्रोटीन या नन। तो पैनक्रिएटिन क्या होता है, ये डाइजेस्टिव एंजाइम होता है, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है एसिटामिनोफन इज, ऑप्शन देखिए इंडोमिथासिन, पैरासीटामोल, आइबुप्रोफेन या नन ऑफ दीज। एसिटामिनोफन है पैरासीटामोल को बोलते हैं, ऑप्शन बी हो जाएगा पैरासीटामोल। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है mebendazole an antigiardial agent is a derivative of. Option देखिए बेंजीमिडाजोल, इंडोलेस्टिक एसिड, क्विनोलिन या इंडोलिन। तो मिबेंडाजोल, एल्बेंडाजोल आती है ना, थाइबेंडाजोल, ये क्या है, बेंज इमिडाजोल, ऑप्शन ए हो जाएगा आपका बेंज इमिडाजोल डेरिवेटिव होते हैं ये। नेक्स्ट है D penicillamine is chelating agent used in. Option देखिए copper and lead poisoning, Wilson disease, rheumatoid arthritis है ऑल। तो डी पेनिसिलामिन को ना सभी में यूज़ करेंगे, ऑप्शन डी हो जाएगा, ठीक है। रूमेटॉइड अर्थराइटिस में भी यूज़ करते हैं इसको, विल्सन डिजीज में भी, कॉपर एंड लेड पॉइजनिंग, ठीक है। ऑप्शन डी आपने राइट करना है इसका, all of the above. Next question है dichlorphenamide is used in. Option देखिए माइस्थीनिया ग्रेविस, एपिलेप्सी, मैनिया या ग्लूकोमा, ठीक है। तो ये है किसमें यूज़ करेंगे डाइक्लोरफिनामाइड को, ऑप्शन डी हो जाएगा, ग्लूकोमा में यूज़ करेंगे, ओके, ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 198। क्वेश्चन है एल्डोस्टेरोन एंटागनिस्ट डायूरेटिक, कौन सा डायूरेटिक है जो एल्डोस्टेरोन एंटागनिस्ट होता है? ऑप्शन है फ्यूरोसिमाइड, इथेक्राइनिक एसिड, ब्यूमेटेनाइड या spironolactone. This is spironolactone, option D right हो जाएगा। स्पायरोनोलैक्टोन जो है स्टीरोइडल होता है, ऐसे भी क्वेश्चन आता है कौन सा डायूरेटिक स्टीरोइडल है, that that is spironolactone, aldosterone antagonist होता है, इसका एक्टिव मेटाबोलाइट होता है कैनरिनोन होता है, ठीक है। तो ये सब है बातें हैं किसके बारे में, स्पायरोनोलैक्टोन के बारे में। पोटेशियम स्पेयरिंग डायूरेटिक होता है, हाइपरकैलेमिया कोज कराता है क्योंकि ये पोटेशियम स्पेयरिंग है, पोटेशियम का एक्सक्रीट नहीं होने देंगे, उसकी वजह से हाइपरकैलेमिया हो जाएगा। जो फ्यूरोसिमाइड, इथाक्राइनिक एसिड, ब्यूमेटेनाइड, ये सब जो है लूप डायूरेटिक्स के एग्जाम्पल है, हाई सीलिंग डायूरेटिक्स। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है हाई सीलिंग डायूरेटिक इज, मैंने आपको बता ही दिया। ऑप्शन देखिए क्लोरथायाजाइड, हाइड्रोक्लोरथायाजाइड, पॉलीथायाजाइड या furosemide. This is furosemide, option D right हो जाएगा, जिसके अंदर फ्यूरान रिंग प्रेजेंट है और किसका सब्स्टिट्यूशन है, क्लोरीन का है ना, अभी हमने स्ट्रक्चर में देखा था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन है कैफीन इज, ऑप्शंस हैं one three seven trimethyl xanthine, one three seven tri ethyl xanthine, one three dimethyl xanthine या थ्री सेवन डाई मिथाइल ज़ैंथीन। इसका आंसर जो है आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है, ओके, कमेंट बॉक्स में इसका आंसर देना और जो भी क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा उनका आंसर भी देना। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि इस टाइप के इंपॉर्टेंट MCQs होते हैं फार्मासिस्ट एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट, जो हम आपके लिए डिस्कस करते रहते हैं। तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना। Okay, thank you.